Hello students, how are you all. मेरा नाम है कृतिका और स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने favourite YouTube channel Kritika BLLB में। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, आज हम jurisprudence के एक स्पेशल क्लास आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, क्योंकि आप लोग बहुत लंबे टाइम से इस सब्जेक्ट की डिमांड कर रहे थे कि मैम कोई, अ, jurisprudence के ऊपर कोई वीडियो लेकर के आइए, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए, क्योंकि कुछ समझ में नहीं आ रहा है कौन-कौन से क्वेश्चन पढ़ने हैं, क्या नहीं पढ़ना है, क्या छोड़ना है, टॉपिक्स कौन से इंपॉर्टेंट हैं, कोई question paper इसका सॉल्व करा दीजिए। तो क्या सॉल्व question paper तो इसमें हम नहीं डिस्कस करेंगे, वो हम बाद में किसी दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। आज हम इसमें जो कवर करने वाले हैं वो इसके सिलेबस को कवर करेंगे। जैसा कि आप सभी लोगों के बीच में बहुत सारे डाउट हैं सिलेबस को लेकर के, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटीज़ में jurisprudence फर्स्ट और सेकंड होता है, जहाँ पर अलग-अलग थ्योरी पोर्शन अलग होता है, कॉन्सेप्ट वाला अलग होता है। और कुछ यूनिवर्सिटीज़ में jurisprudence का एक पेपर होता है जिसमें कॉन्सेप्ट और थ्योरी एक ही में पूछी जाती है। तो स्टूडेंट्स के माइंड में जो सिलेबस को लेकर के डाउट्स हैं वो भी आज इस वीडियो में क्लियर हो जाएँगे। और इसके बाद हम इसके Important topics को डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या Important टॉपिक हैं जिनको आपको पढ़ना है, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको आप छोड़ सकते हो। और इसके बाद हम इसके Important topics को डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से Important topics हैं जो आप लोगों को पढ़ने हैं, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको हमें नहीं पढ़ना है। और इसके बाद हम jurisprudence के कुछ important short and long question discuss करेंगे जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में होंगे। और कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं जो कि यूनिवर्सिटीज़ के एग्जाम में अक्सर रिपीट होते हैं। अगर आप सिर्फ इतने क्वेश्चन तैयार कर लेते हो तब भी आपका jurisprudence का पेपर बहुत अच्छा जाएगा। और लास्ट में LLB BLLB के कुछ प्रीवियस ईयर के question paper देखेंगे, जिससे कि हमें और आइडिया हो जाएगा कि यूनिवर्सिटी एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन पूछती है। ठीक है, तो कुल मिला के कह सकते हो आज की क्लास जो है jurisprudence के ऊपर पूरी कंप्लीट क्लास है। आज के बाद आपको कभी jurisprudence में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, तो चलिए सबसे पहले इसके सिलेबस की बात करते हैं। तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में jurisprudence को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। इसके दो पेपर होते हैं। पहला होता है jurisprudence फर्स्ट का होता है, जिसमें लीगल थियरी पूछी जाती है, और ये आपको स्क्रीन में कुछ टॉपिक्स दिख रहे होंगे, ये jurisprudence फर्स्ट के पार्ट हैं। वहीं दूसरा जो, अ, पेपर होता है jurisprudence सेकंड का, जिसमें लीगल कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं। मतलब लीगल कॉन्सेप्ट, ये टॉपिक दिए गए हैं आपको, जैसे विधिक व्यक्ति, विधिक अधिकार, दायित्व, इन टॉपिक्स से, इन कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, तो ये आपके जो टॉपिक हैं अलग-अलग यूनिवर्सिटी में हो सकता है कि एक दो टॉपिक इधर-उधर हो सकते हैं, बाकी ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में इसी तरीके से डिवाइड किया गया है। और वहीं कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जो jurisprudence का केवल एक पेपर कराती हैं, जिसमें लीगल थियरी और लीगल कॉन्सेप्ट दोनों से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो आज का वीडियो है स्पेशली इन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि इन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है सब्जेक्ट्स में कि इसमें टॉपिक्स कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं, कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं और किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जिनको हम छोड़ सकते हैं, ठीक है, और कौन से ऐसे टॉपिक हैं जिनको हमें बिल्कुल नहीं छोड़ना है।
तो आज का जो वीडियो है ये स्पेशली इन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है और जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताएंगे शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन, वो भी इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे। और जैसे कि इनका ये सिलेबस है, जैसे इसमें कुछ टॉपिक दिए गए हैं, विधि और न्याय, राज्य और संप्रभुता, विधायन और न्यायिक निर्णय, इन टॉपिक्स से क्वेश्चन इसमें नहीं दिए गए हैं। तो आप लोग अगर ये वीडियो देख रहे हो, आपका सिलेबस है तो आप लोग ये वीडियो देख सकते हो, लेकिन इन टॉपिक्स के जो है शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन आपको अपनी तरफ से प्रिपेयर करने होंगे। और जैसे आपका ये, ये जो सिलेबस है तो इसमें ये टॉपिक्स से क्वेश्चन नहीं दिए गए हैं, ठीक है, और बाकी सारे जो टॉपिक्स हैं उनसे क्वेश्चन दिए गए हैं, आप लोग ये वीडियो देख सकते हो। तो जिसका जिसका भी ये वाला सिलेबस है तो आप लोग प्लीज़ बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखना, क्योंकि हम लोग जितना भी डिस्कस करेंगे इस सिलेबस के अकॉर्डिंग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर बात करें कि इतने सारे टॉपिक्स हैं, इतने सारे टॉपिक्स में अगर आपको छोड़ने का मन कर रहा है कि हम इनमें कोई एक दो टॉपिक छोड़ दें तो कौन-कौन से छोड़ सकते हैं या किन्हें किन्हें बिल्कुल नहीं छोड़ना है हमें। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो आपको इसमें हम थोड़ा सा, अ, बताना चाहेंगे कि जो पहली यूनिट है जिसमें इंट्रोडक्शन पूछा जाता है, इसको बिल्कुल नहीं हमें छोड़ना है, ठीक है, क्योंकि इससे आपका एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा। अगर सेक्शन बी में चार लॉन्ग क्वेश्चन पूछे गए हैं तो एक क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाएगा। उसके बाद अब तीन क्वेश्चन जो बचे होंगे, तीन क्वेश्चन आप इन पांच विचारधाराओं से क्वेश्चन आएंगे, जिसमें आपसे इसकी विशेषता भी पूछी जा सकती है या इनमें से कोई एक, अ, जूरिस्ट की, अ, जो सिद्धांत होगा उसको भी पूछा जा सकता है। तो इन पांच विचारधाराओं से कोई तीन क्वेश्चन आएंगे। शॉर्ट क्वेश्चन के लिए तो आप पूरा सिलेबस पढ़ना, ठीक है, क्योंकि कहीं से भी शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन अगर बात करें लॉन्ग क्वेश्चन की, तो लॉन्ग क्वेश्चन आप कुछ सिलेक्टेड ही तैयार करिएगा, क्योंकि सारे टॉपिक पर लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करना ये पूरी तरीके से बेवकूफ़ियत है, ठीक है। तो आप कुछ सिलेक्टेड टॉपिक पर ही लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करना, क्योंकि आप अगर सारे टॉपिक पे तैयार करोगे तो फिर आप उतना क्वालिटी आंसर नहीं दे पाओगे। तो यहाँ पर पांच विचारधारा हैं, तो यहाँ पर आपको कहेंगे कि आप कोई एक विचारधारा जो आपके अकॉर्डिंग जो बड़ी टफ लगती हो आपको, आप उसको छोड़ देना। अगर आपको ये टफ लगती है आप इसको छोड़ देना, अगर आप इनमें से इस, ये टफ लगती है तो उसको छोड़ देना, ठीक है। कोई चार विचारधारा तैयार कर लो और एक को छोड़ दो, ठीक है। अगर आपको सारी लर्न है, अच्छे से लर्न है तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। फिर भी आप कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन ही तैयार करो, कोई चार विचारधारा पर ही लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करो, ओके। इसके बाद अगर बात करें हम इसकी, ये जो लीगल कॉन्सेप्ट वाला एरिया है, इसमें जैसे विधिक अधिकार आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, और ना ही कब्जा और स्वामित्व और दायित्व, ये टॉपिक्स, और यहाँ पर विधिक व्यक्ति, ये टॉपिक आपको बिल्कुल छोड़ने ही नहीं है, क्योंकि इनसे आपको क्वेश्चन मिलेगा हंड्रेड परसेंट, कोई ना कोई आपको क्वेश्चन एक लॉन्ग मिलेगा, ठीक है। इसके बाद अगर बात करते हैं, दो टॉपिक बचे हैं, विधिक, अ, विधि और नैतिकता में, विधि और नैतिकता, और दूसरा है दंड। इन टॉपिक्स को आप चाहो तो छोड़ सकते हो, ठीक है, मतलब शॉर्ट क्वेश्चन के पर्पज से पढ़ लेना, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन इस पर चाहो तो आप छोड़ सकते हो, ठीक है।
चलिए, और इसके अलावा जितने भी यहाँ पे टॉपिक लिखे हैं आप सारे टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ना, अब इतना भी मुश्किल नहीं है। इसी वजह से तो ये वीडियो लेकर के आए हैं जहाँ पर आपको हम कुछ सिलेक्टेड लॉन्ग क्वेश्चन बताएंगे, जिनको सिर्फ आप उन्हीं क्वेश्चन को तैयार करना, बाकी आप ना तैयार करना, ठीक है। और जहाँ पर ये अलग-अलग आता है तो उनके लिए तो छोड़ने की बातें ही नहीं, वैसे ऑलरेडी इतना सिलेबस कम है आप लोगों का, ठीक है, तो आप लोग तो सारा ही पढ़िएगा, ओके।
आइए अब हम देख लेते हैं कि इन टॉपिक्स में हमें क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है, जल्दी जल्दी से देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसका परिचय है। परिचय में आपको क्या पढ़ना है? विधि शास्त्र की परिभाषा, इसकी प्रकृति, क्षेत्र और इसका महत्व, जिसमें महत्व और परिभाषा ये दो टॉपिक आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। महत्व आपसे सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है इस तरीके से कि विधि शास्त्र का क्या महत्व है, विस्तार से वर्णन करिए। तो ये एक आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो इसको आपको बहुत अच्छे से इस तरीके से पढ़ना है। और दूसरी यूनिट है विचारधाराएं, इसमें आप लोगों को क्या पढ़ना है, तो ये पांच विचारधाराएं हैं। तो सबसे पहले आप इन सभी की विशेषताएं पढ़ डालिएगा कि समाजशास्त्री विचारधारा की क्या विशेषता है, प्राकृतिक विचारधारा की क्या विशेषता है, ऐतिहासिक विचारधारा की क्या विशेषता है, क्योंकि आपसे कभी-कभी ये शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछ लेता है इस तरीके से, ठीक है। तो ये तो आपको इन पांचों की पढ़नी है। फिर इसका उद्देश्य क्या है, ठीक है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि समाजशास्त्री विचारधारा ऐतिहासिक विचारधारा में अंतर क्या है, इस तरीके से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। और इसके बाद इनमें इतने सारे जूरिस्ट होते हैं, सभी को आप नहीं पढ़ पाओगे, कुछ सिलेक्टेड मैंने यहाँ पर लिखा है और इन्हीं से ज़्यादातर जो लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं वो इन्हीं से ही आते हैं, इनके जो सिद्धांत हैं उन्हीं से क्वेश्चन आते हैं। जैसे रोस्को पाउंड का आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा सामाजिक अभियांत्रिकी का सिद्धांत, ये सीधा लॉन्ग क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। सेवनी का लोक चेतना का सिद्धांत और ड्यूगिट का समा, सामाजिक समेकता का सिद्धांत पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आपके लॉन्ग क्वेश्चन इनसे बनते हैं, तो आपको सिर्फ इन्हीं के ही जो सिद्धांत है इन्हीं को पढ़ना है लॉन्ग के पर्पज से, और आपको बाकी जितने भी इनके समर्थक हैं या बाकी जितने जूरिस्ट हैं इन विचारधाराओं के, आपको उन, उनको नहीं पढ़ना है।
बात करें अगर बाकी टॉपिक की तो इनके आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। जैसे विधिक व्यक्ति, विधिक व्यक्ति क्या है, इसका कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए कि किसको विधिक व्यक्ति बोला जाएगा, किसको नहीं बोला जाएगा। और इसमें जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो ये है इसका सिद्धांत। लॉन्ग क्वेश्चन अगर बात करें लॉन्ग क्वेश्चन की कि विधिक व्यक्तित्व के क्या सिद्धांत है, कुछ इसके सिद्धांत है वो आपसे लॉन्ग में पूछा जाएगा। अगर शॉर्ट की बात करें तो इन जितने भी इसके सिद्धांत हैं, सिद्धांत में कोई एक शॉर्ट में आ जाएगा या फिर आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताइए क्या आजन्मा व्यक्ति जो है क्या ये एक विधिक व्यक्ति है, ये आपसे पूछ लिया जाएगी कि बताइए क्या इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जो है ये एक विधिक व्यक्ति है। यहाँ से इस तरीके से शॉर्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपका है विधि एवं नैतिकता। यहाँ से अगर जो क्वेश्चन बनते हैं वो ज़्यादातर इसी तरीके से बनते हैं, विधि और नैतिकता में क्या अंतर है या फिर विधि और नैतिकता में क्या संबंध है, इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट है आपका विधिक अधिकार एवं कर्तव्य। यहाँ कर्तव्य से बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं विधिक अधिकार से कि विधिक अधिकार की परिभाषा बताइए और विधिक अधिकार कितने प्रकार का होता है, या फिर विधिक अधिकार के आवश्यक तत्व क्या हैं, इसके सिद्धांत क्या हैं। यहाँ से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अगर कभी क्वेश्चन आता भी है कर्तव्य से तो आ जाता है कि विधिक अधिकार और विधिक कर्तव्य में क्या संबंध है, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट आपका कब्जा एवं स्वामित्व है। कब्जा और स्वामित्व दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, इनका कॉन्सेप्ट ज़्यादा पूछा जाता है और इनके जो प्रकार हैं, जैसे कब्जा के जो प्रकार होते हैं उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है, स्वामित्व के प्रकार से इनसे शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट आपका दायित्व है। दायित्व से आपसे पूछ लिया जाता है कि दायित्व के कुछ सिद्धांत हैं, सिद्धांत बताइए, इसके प्रकार बताइए, ठीक है। ये इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। पनिशमेंट से अगर कुछ दंड से आता है क्वेश्चन तो इसके सिद्धांत और इसके प्रकार से, सिद्धांत से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, प्रकार से बहुत कम क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद हम jurisprudence के short and long question discuss करें। उससे पहले यहाँ पर जितने भी टॉपिक्स हम लोगों ने अभी देखे, इनसे रिलेटेड जो भी लॉन्ग क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे तो उनकी कुछ हेडिंग्स मैंने प्रोवाइड करी है, एक बार आप लोग इसको देख लो थोड़ा जल्दी जल्दी, जो कि आपको एग्जाम के एक दिन पहले आपका लॉन्ग क्वेश्चन रिवाइज करने में बहुत हेल्प करेगा। जैसे कि विधिक व्यक्ति से आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है, विधिक व्यक्ति के सिद्धांत, जिसमें ये पांच सिद्धांत हैं आपके, परिकल्पना का सिद्धांत, यथार्थता का सिद्धांत और कोष्टक का सिद्धांत, रियायत का सिद्धांत और पांचवा है प्रयोजन का सिद्धांत। ये पांच सिद्धांत आपसे पूछा जाएगा तो जाहिर सी बात है आप इनकी हेडिंग तो डालोगे ही, ठीक है। तो इनसे आप रिवीजन कर सकते हो और इनको लर्न कर सकते हो। इसके बाद आपका विधिक अधिकार से एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है कि विधिक अधिकार के सिद्धांत बताइए। तो इसके दो सिद्धांत है, एक है हित का सिद्धांत और दूसरा है इच्छा का सिद्धांत। अब इसके अंदर आप एक्सप्लेन कर देना, ओके। जो दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है इससे वो है कि विधिक अधिकार के आवश्यक तत्व बताइए। तो इसके पांच आवश्यक तत्व होते हैं। पहला है आपका अधिकार का धारणकर्ता, दूसरा है अधिकार से आबद्ध व्यक्ति, और तीसरा है अधिकार की अंतर्वस्तु, चौथा है अधिकार की विषय वस्तु और पांचवा है अधिकार का स्वायत्त या हक। ये पांच इसके आवश्यक तत्व हैं, इनको आप अच्छे से लर्न कर लेना। और इसके दो सिद्धांत हैं, हित का सिद्धांत और इच्छा का सिद्धांत, इनको आपको पढ़ना है और यहाँ से आपका लॉन्ग क्वेश्चन आएगा।
इसके बाद आपका विधिक अधिकार में जो लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है वो है इसके प्रकार से। इसके प्रकार पूछे जा सकते हैं कि विधिक अधिकार के प्रकार बताइए, कितने प्रकार का होता है। तो ये इसमें बहुत ज़्यादा लिखे हुए हैं, आपको अगर लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो ये सारे नहीं लिखने हैं, ठीक है, कुछ ही लिखने हैं और उनको एक्सप्लेन करना है। लेकिन कभी-कभी शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है, इन्हीं से डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि निहित तथा समाश्रित अधिकार क्या है, इसको बताइए, या लोक तथा प्राइवेट अधिकार, विधिक तथा सामयिक अधिकार बताइए, या यहाँ से आपसे आ जाता है कि पूर्ण तथा अपूर्ण अधिकार क्या है, इसका एक्सप्लेन करना होता है आपको।
सकारात्मक तथा नकारात्मक अधिकार, सर्वसंबंधी तथा व्यक्ति संबंधी, पूर्वगामी तथा उपचारी अधिकार और संपत्तिक तथा वैयक्तिक अधिकार। ये अधिकार ऐसे हैं जो आपसे शॉर्ट में पूछे जाते हैं, ठीक है। ये टाइप्स कुछ हैं जो कि पूछे जाते हैं शॉर्ट में, तो आप इन्हीं को अच्छे से प्रिपेयर कर लेना कि अगर लॉन्ग क्वेश्चन आ जाए तो यही सारे आप लॉन्ग क्वेश्चन में लिख दो, वरना शॉर्ट क्वेश्चन में आ जाएगा तो आप उधर कर दोगे, ठीक है। और विधिक कर्तव्य की अगर बात करें तो परिभाषा इसकी पढ़ ही लेना आप। और प्रकार में दो तरीके के होते हैं, एक होता है सकारात्मक तथा नकारात्मक कर्तव्य, दूसरा होता है प्राथमिक तथा द्वितीय कर्तव्य। और यहाँ पर ये आपको पढ़ना है विधिक अधिकार तथा विधिक कर्तव्य में संबंध, ओके। तो ये जो जि-, जितना भी हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं ये सभी का पीडीएफ मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगी। और अभी हम लोग जो आगे डिस्कस करेंगे इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसका भी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगी, और ये जितना भी हम लोग नोट्स और सिलेबस जो भी डिस्कस करेंगे सबका, ठीक है। चलो अब इसके बाद अगर बात करें हम नेक्स्ट टॉपिक जो कि कब्जा और स्वामित्व है। कब्जा और स्वामित्व की दोनों की परिभाषा अच्छे से पढ़ लेना, इसका कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ लेना। बात करें अगर प्रकार की तो ये कुछ कब्जे के प्रकार हैं, जैसे मूर्त तथा अमूर्त कब्जा, तथ्यता तथा विधिक विधिता कब्जा। ये ऐसे हैं जो आपसे शॉर्ट में भी पूछे जाते हैं, अलग से आ जाता है क्वेश्चन। और वहीं पे कुछ और हैं जैसे तत्कालिक तथा मध्यवर्ती कब्जा, आभासी कब्जा तथा कब्जा कल्प, ठीक है। और पांचवा है आपका आणविक कब्जा, छठवां है प्रतिकूल कब्जा, सातवां है समवर्ती कब्जा। ये इसके कुछ टाइप्स हैं। अगर लॉन्ग क्वेश्चन में अगर आपसे पूछ लिया जाता है तो आप इन सारे टाइप्स को एक एक करके एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। और शॉर्ट में आप इन दोनों को अच्छे से पढ़ लेना कि क्यों इस शॉर्ट में आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद अगर बात करें स्वामित्व के तो इसके प्रकार आपसे पूछे जाते हैं, जिसमें छह प्रकार ये कुछ यहाँ पे दिए हुए हैं। पहला है मूर्त तथा अमूर्त स्वामित्व, एकल स्वामित्व तथा सह स्वामित्व, न्यास स्वामित्व तथा हितप्रद स्वामित्व, विधिक तथा सामयिक स्वामित्व, निहित तथा समाश्रित स्वामित्व, पूर्ण तथा सीमित स्वामित्व। ये कुछ हैं जिनमें आपका निहित और विधिक, ये जो दो हैं, विधिक तथा सामयिक स्वामित्व और निहित तथा समाश्रित स्वामित्व, ये आपके शॉर्ट में भी पूछे जाते हैं, तो आप ये भी अच्छे से पढ़ लेना। तो इन टाइप्स को भी आप बहुत अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है, ये आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक आपका है दायित्व। दायित्व में आप परिभाषा अवधारणा इसकी बहुत अच्छे से पढ़ना। सिद्धांत की अगर बात करें, क्योंकि एक एग्जाम में आपसे इस तरीके से लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दायित्व के विभिन्न सिद्धांतों का विस्तार से वर्णन करिए, तो इसमें दो सिद्धांत दिए गए हैं। पहला है उपचारात्मक दायित्व का सिद्धांत, दूसरा है दंडात्मक दायित्व का सिद्धांत, ठीक है। और ये कई बार शॉर्ट में भी क्वेश्चन पूछा गया है कि दंडात्मक दायित्व का सिद्धांत क्या है। अगर प्रकार आपसे पूछा जाए तो ये आप कुछ इसके प्रकार दिए गए हैं, ठीक है, इसको सही कर लेना।
ये कुछ पांच प्रकार दिए गए हैं इसके, ठीक है। पहला है आपका आपराधिक दायित्व, दूसरा है कठोर दायित्व, तीसरा है पूर्ण दायित्व और ये चौथा है प्रतिनिधिक दायित्व और पांचवा सिविल दायित्व। ये पांच प्रकार के दायित्व होते हैं। दायित्व तो और भी बहुत सारे हैं, लेकिन हम जो मेन रखते हैं वो इन पांच को ही एक्सप्लेन करेंगे। अगर लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, अगर शॉर्ट में पूछा जाता है कोई इनमें से कोई एक, तो आप उसको एक्सप्लेन कर देना, जिसमें ज़्यादातर आपराधिक दायित्व और ये आपका कठोर और पूर्ण दायित्व, ये बहुत पूछे जाते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है दंड। दंड में आपसे सिद्धांत पूछे जा सकते हैं, जिनमें पांच प्रकार के सिद्धांत हैं दंड के, जिनमें पहला है प्रतिशोधात्मक सिद्धांत, प्रतिरोधात्मक सिद्धांत, निरोधात्मक सिद्धांत, सुधारात्मक और आदर्शात्मक सिद्धांत। ये पांच प्रकार के सिद्धांत हैं इसके, ठीक है। नेक्स्ट इसका है दंड के प्रकार, कितने तरीके का दंड होता है, मृत्यु दंड, आजीवन कारावास, कारावास, संपत्ति को जब्त करना, जुर्माना, एकांत कारावास, ये इसके प्रकार हैं। इतने तरीके का दंड दिया जाता है, ठीक है। और ये जो दंड के सिद्धांत हैं ये शॉर्ट में भी कभी-कभी आ जाते हैं कि बताइए दंड का सुधारात्मक सिद्धांत क्या है, ठीक है, या प्रतिशोधात्मक सिद्धांत क्या है, तो इनको आप अलग से भी देख लेना। तो ये कुछ हेडिंग्स थी जो कि आप एग्जाम के एक दिन पहले इन इनसे रिवाइज कर सकते हो अपने लॉन्ग क्वेश्चन को, ठीक है। तो अब हम चलिए सीधे चलते हैं अपने शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चन पे। उम्मीद है कि जितना अभी तक हम लोगों ने ऊपर डिस्कस किया आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम आते हैं अपने सबसे मेन इंपॉर्टेंट एरिया में, जो कि है हमारा jurisprudence की most important short and long question, ठीक है। क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कोई भी यूनिवर्सिटी हो, प्रीवियस ईयर के question paper रिपीट होते हैं, चाहे वो शॉर्ट के हों या लॉन्ग के हों, ठीक है। तो क्यों ना हमें भी इसका फ़ायदा उठाना चाहिए, ठीक है। मतलब यहाँ पर जो भी हमने सिलेक्टेड क्वेश्चन दिए गए हैं वो किसी न किसी प्रीवियस ईयर के question paper में आए हुए हैं, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत बार रिपीट हुए हैं, तो ये हम आप लोगों को बताते चलेंगे, ठीक है, कौन सा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसके शॉर्ट क्वेश्चन एंड then इसके लॉन्ग क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो फटाफट से हम इन क्वेश्चंस को देखेंगे। पहला क्वेश्चन आपका है विधि शास्त्र क्या है, परिभाषित करिए। और दूसरा क्वेश्चन है विधि शास्त्र के अध्ययन का महत्व क्या है। इन दोनों में से कोई ना कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में सबसे पहला शॉर्ट क्वेश्चन इन्हीं में से एक होगा, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछे जाते हैं क्वेश्चन। और थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है विधि शास्त्र विधि का नेत्र है। यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया गया है, अब आपको इस पर एक शॉर्ट नोट लिखना है कि विधि शास्त्र विधि का नेत्र है। तो यहाँ पे आप बता सकते हो किसके द्वारा कहा गया, ऐसा क्यों कहा गया, ठीक है। यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय विधि विधि शास्त्र का लुप्त प्राय बिंदु है, स्पष्ट करें। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोक चेतना का सिद्धांत व्याख्या करें। यहाँ पे ये हटा दो, लोक चेतना के सिद्धांत की व्याख्या करें, ठीक है, इस तरीके से इसको कर लेना। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर सेवनी का ये सिद्धांत है, लोक चेतना का सिद्धांत। अब आपसे पूछ लिया जाएगा, जैसे एक
रोस्को पाउंड का सिद्धांत है, सामाजिक अभियांत्रिकी का सिद्धांत। अब यहाँ से आपसे आ जाएगा कि सामाजिक अभियांत्रिकी का सिद्धांत क्या है, इसको इस पर एक शॉर्ट नोट लिखना होगा। तो ये आपसे शॉर्ट में क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जा सकता है और ये इंपॉर्टेंट भी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, अमेरिकी यथार्थवादी विचारधारा की प्रमुख विशेषताएं, समाजशास्त्रीय विचारधारा की प्रमुख विशेषताएं, ऐतिहासिक विचारधारा की प्रमुख विशेषताएं। यहाँ पर इस तरीके से भी शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, इसके बाद नाइन नंबर क्वेश्चन है, प्राकृतिक विधि का पुनर्जीवन। ये भी आपका एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है, विध्यात्मक विधि से आप क्या समझते हैं। ये कुछ क्वेश्चन है जो एग्जाम में अक्सर शॉर्ट में पूछे जाते हैं, लॉन्ग में बहुत कम पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेनरी मेन का योगदान विधि शास्त्र में क्या है। अगला क्वेश्चन है, केल्सन के विधि के विशुद्ध सिद्धांत की विवेचना करिए। केल्सन का जो विधि का विधि के विशुद्ध सिद्धांत है, ये आपसे शॉर्ट में भी पूछा जाता है और लॉन्ग में भी आता है। अगला क्वेश्चन है, विधि संप्रभु का आदेश है। ये यहाँ पर एक स्टेटमेंट है, ठीक है, और ये स्टेटमेंट किसका है ये आप लोग कमेंट में बताइएगा। ये आपका शॉर्ट और लॉन्ग दोनों में क्वेश्चन पूछा जाता है। ये क्वेश्चन जो है आपका वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग अभी तक भी ये वीडियो देख रहे हो, जितने भी स्टूडेंट, तो आप ये लोग मुझे कमेंट में अभी वीडियो रोको और ये बताओ कि ये स्टेटमेंट किसका है, विधि संप्रभु का आदेश है, ठीक है, क्योंकि ये शॉर्ट में बहुत क्वेश्चन आता है आपका। अगला क्वेश्चन आपका है, जैसा समाज होगा वैसी ही विधि होगी। ये एक क्वेश्चन है शॉर्ट जो कि पूछा जाता है। रोस्को पाउंड का सामाजिक अभियंत्रण का सामाजिक अभियंत्रण का सिद्धांत या कहीं कहीं सामाजिक अभियांत्रिकी भी लिखा मिलेगा आपको। ये जो है ये भी आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है सामाजिक समेकता का सिद्धांत जो कि ड्यूगिट का है। नेक्स्ट आपका है विधिक अधिकारों के प्रकार। इस तरीके से आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी आता है, जिसमें जितने भी हम लोगों ने भी प्रकार देखे थे उसमें कुछ आप सात आठ प्रकार जो है इसमें लिख दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है विधिक अधिकारों की विशेषताएं बताइए। अगला क्वेश्चन है विधिक कर्तव्य को परिभाषित करिए। विधिक अधिकारों की विशेषता, ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आया हुआ है आपके एग्जाम में क्वेश्चन। ओके, और कब्जा को परिभाषित करिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन बहुत पूछी जाती हैं। कब्जा को परिभाषित करिए और एक आपका है स्वामित्व, दायित्व, इनकी डेफिनेशन बहुत पूछी जाती हैं, आप इनको पढ़िएगा। नेक्स्ट आपका है जो इम्पोर्टेंट मूर्त और अमूर्त कब्जा, ये आपके कब्जे के प्रकार हैं जिसमें एक तथ्यता और विधिता कब्जा भी है। ये आपके शॉर्ट में भी बहुत पूछे जाते हैं और लॉन्ग में आपका टाइप्स पूछा जाता है कि कब्जे कितने प्रकार का होता है, मतलब कब्जा कितने प्रकार का होता है। अगला क्वेश्चन है कब्जे का अधिग्रहण, कब्जा किस तरीके से किया जाता है, इसका अधिग्रहण कैसे होता है, ये एक आपका शॉर्ट क्वेश्चन है। स्वामित्व को परिभाषित करिए, यहाँ पे स्वामित्व की डेफिनेशन पूछी गई है, स्वामित्व के आवश्यक तत्व पूछे गए हैं, ये भी आपसे पूछे जाते हैं। स्वामित्व के आवश्यक तत्व बताइए और कब्जा और स्वामित्व में अंतर बताइए, इस तरीके से भी क्वेश्चन आता है, तो आप इस क्वेश्चन को भी प्रिपेयर करिएगा।
विधि और नैतिकता में क्या अंतर है, विधि और नैतिकता में संबंध, ये इस तरीके से आपका शॉर्ट में पूछा जाता है क्वेश्चन। यहाँ आपसे पूछा गया है दायित्व से आप क्या समझते हैं, प्रतिनिधिक दायित्व का सिद्धांत, उपचारात्मक दायित्व का सिद्धांत और दांडिक दायित्व का सिद्धांत। ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन में भी बहुत पूछे जाते हैं, इसलिए आप इसको भी बहुत अच्छे से पढ़ना, ठीक है। इसके बाद शास्त्रीय विधिक व्यक्तित्व से आप क्या समझते हैं और विधिक व्यक्तित्व एवं प्राकृतिक व्यक्तित्व में अंतर, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरीके से आ जाता है कि क्या कानपुर विश्वविद्यालय विधिक व्यक्ति है, इसकी विधिक स्थिति का वर्णन करिए, आजन्म व्यक्ति का विधिक व्यक्तित्व। तो ये जितने भी हम क्वेश्चन यहाँ आपको बता रहे हैं ये सारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनमें से एक भी शॉर्ट क्वेश्चन को ना छोड़िएगा। और अब हम इसके लॉन्ग क्वेश्चन देख लेते हैं, जिनमें पहला जो क्वेश्चन है आप सभी लोगों को अब तक तो क्लियर हो गया होगा कि पहला क्वेश्चन आपसे पूछा क्या जाने वाला है। और दूसरा क्वेश्चन जो है, अगर ऐतिहासिक विचारधारा से, सॉरी विश्लेषणात्मक विचारधारा से अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वो ये है कि विधि संप्रभु का समादेश है, इस पर टिप्पणी करिए। ये क्वेश्चन आपसे लॉन्ग में पूछा जा सकता है। या फिर इस तरीके से आ जाए जॉन ऑस्टिन के द्वारा दी गई विधि के आदेशात्मक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, या फिर इस तरीके से आ जाए विधि शास्त्र की विश्लेषणात्मक विचारधारा की प्रमुख विशेषताएं बताइए, जिसमें आपका ये वाला ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपका एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो आप इसको पढ़ सकते हो। और इसके बाद केल्सन के विधि के विशुद्ध सिद्धांत की विवेचना करिए, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, ये भी अक्सर पूछा जाता है। और बात करें अगर फोर्थ की, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है क्वेश्चन कि विधि का, विधि का कार्य सामाजिक अभियांत्रिकी है, उक्त कथन की विवेचना करिए। या फिर इस जगह पे आ जाएगा कि रोस्को पाउंड का जो सामाजिक अभियांत्रिकी का सिद्धांत है ये क्या है, इसको एक्सप्लेन करना होगा। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपकी किस्मत ही खराब होगी तो ये क्वेश्चन नहीं आएगा, वरना ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो आप इसको अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि इससे आपका शॉर्ट या लॉन्ग दो में कोई एक क्वेश्चन तो आपका बिल्कुल पक्का है। इसके बाद आपका इसमें ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी-कभी समाजशास्त्री विचारधारा से कि इसके उद्गम के क्या कारण है और समाजशास्त्री विचारधारा का विधि शास्त्र में क्या योगदान है। इसके बाद ये कुछ क्वेश्चन है ऐतिहासिक विचारधारा से, जिनमें आपसे एक क्वेश्चन आ जाता है लॉन्ग क्वेश्चन इस तरीके से कि इसकी प्रमुख विशेषताएं बताइए। या दूसरा क्वेश्चन आ जाता है कि समाज के विकास के संदर्भ में सेवनी का जो लोक चेतना का सिद्धांत है इसकी विवेचना करिए। तो ये ऐतिहासिक विचारधारा से इस तरीके से क्वेश्चन आ जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। और तीसरा क्वेश्चन ये भी आता है कि प्रगतिशील समाज के, प्रगतिशील समाज का विकास अब तक परिस्थिति से संविदा की ओर हुआ, सर हेनरी मेन के उपरोक्त विचारों की विवेचना करिए। तो ये तीन क्वेश्चन हैं जो ऐतिहासिक विचारधारा से पूछे जाते हैं। आप इन तीनों क्वेश्चन को तैयार कर लेना, क्योंकि कोई ना कोई एक क्वेश्चन आपसे ऐतिहासिक विचारधारा से पूछा ही जाने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विधि शास्त्र की यथार्थवादी विचारधारा पर संक्षिप्त निबंध लिखें। यथार्थवादी विचारधारा में जनरली क्वेश्चन इसी तरीके से आता है कि इस पर निबंध लिखें या यथार्थवादी विचारधारा क्या है इसको विस्तार से समझाइए या इसकी विशेषताएं बताइए, इसका उद्देश्य क्या था, इस तरीके से क्वेश्चन आता है, पूछा जाता है।
और ये बात करें अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की, ये भी आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ आपसे प्राकृतिक विधि के जो कुछ सिद्धांत है वो आपसे पूछे जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर जैसे लीगल थियरी से हम लोगों ने नौ क्वेश्चन देखे, अब यहाँ अगर आपको कुछ छोड़ने हों तो आप इनमें कुछ क्वेश्चन छोड़ सकते हो। अब यहाँ पर देख लेते हैं किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे यहाँ पर दिया है विधिक व्यक्तित्व के सिद्धांतों की विवेचना करिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विधिक अधिकार को परिभाषित कीजिए, इसकी आवश्यकता तो बताइए। ये इस तरीके से आ जाता है कि विधिक अधिकार के सिद्धांतों की विवेचना करें, या यहाँ पर ऐसे भी पूछा जा सकता है कि विभिन्न प्रकार के विधिक अधिकारों की विवेचना करें, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस पर भी लॉन्ग क्वेश्चन अच्छे से तैयार कर लेना। दायित्व की अवधारणा की विवेचना करिए, या तो इस तरीके से आ जाएगा, या आ जाएगा दायित्व को परिभाषित करिए, इसके विभिन्न सिद्धांतों को बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है इस तरीके से कि नैतिकता से आप क्या समझते हैं, विधि एवं नैतिकता में क्या अंतर है। अगला क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि कब्जा को परिभाषित करिए, विधि द्वारा मान्यता प्राप्त कब्जे के विभिन्न प्रकार बताइए, इस तरीके से आ सकता है। स्वामित्व से आ सकता है क्वेश्चन ऐसे कि स्वामित्व की अवधारणा की विवेचना कीजिए, स्वामित्व की परिभाषा दीजिए, स्वामित्व के विभिन्न तत्वों एवं लक्षणों को परिभाषित करिए। तो ये इसके कुछ लॉन्ग क्वेश्चन थे, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक दो पेपर देख लेते हैं, ठीक है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। अब हम आपको एक question paper दिखा रहे हैं जहाँ पर क्वेश्चन पूछे गए हैं, किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे यहाँ पर एक jurisprudence का पेपर है जो कि किसका है, B L L B fourth semester का है, ठीक है, और ये पेपर जो है कानपुर यूनिवर्सिटी का है। अब यहाँ पर क्वेश्चन देखना किस तरीके से पूछे गए हैं, ठीक है। जैसे यहाँ देखो विधि शास्त्र, सॉरी हाँ विधि शास्त्र विधि का नेत्र है, ये क्वेश्चन आया है। सर हेनरी मेन का योगदान बताना है आपको, क्या इन्होंने विधि शास्त्र में योगदान दिया। लोक चेतना, अब ये सिद्धांत आपको एक्सप्लेन करना है। विधिक व्यक्तित्व एवं विधिक व्यक्ति एवं प्राकृतिक व्यक्ति में अंतर बताना है। यहाँ पे कभी-कभी आ जाता है कि आजन्मे व्यक्ति, आजन्मा व्यक्ति क्या विधिक व्यक्ति है, या कानपुर यूनिवर्सिटी क्या विधिक व्यक्ति है, इस तरीके से भी क्वेश्चन आ जाता है। मूर्त और अमूर्त कब्जा, देखो अभी हम लोगों ने क्या देखा था कि जो टाइप्स देखे थे, कब्जे के प्रकार देखे थे, उनमें देखो एक प्रकार यहाँ पे दे दिया गया है, मूर्त और अमूर्त कब्जा क्या है। यहाँ पे तथ्यता और विधिता कब्जा भी आ सकता है। विधिक अधिकारों की विशेषताएं बताइए, यहाँ पे विधिक अधिकार की विशेषता पूछ लिया गया है। शॉर्ट क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि व्यक्तिगत अधिकार, संपत्ति के अधिकार क्या होते हैं, ऐसे भी आ सकता है। दांडिक दायित्व का सिद्धांत, शास्त्रीय यथार्थवादी विचारधारा, यहाँ पर कोई ना कोई एक विचारधारा शॉर्ट में जरूर पूछी जाएगी आपसे। विधिक अधिकारों के प्रकार बताइए, ये इस तरीके से देख लो शॉर्ट क्वेश्चन आए हुए हैं। अब लॉन्ग क्वेश्चन देखना किस तरीके से आते हैं। यहाँ अगर हम बात करें सेक्शन बी के, तो सेक्शन बी में ये लॉन्ग क्वेश्चन दिए गए हैं। सेक्शन बी में चार लॉन्ग क्वेश्चन है जिसमें हमें दो करने हैं, पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन है एक। पहला क्वेश्चन दिया गया है विधि शास्त्र के महत्व की विवेचना करिए।
या फिर इसी जगह पे एक दूसरा क्वेश्चन आ जाता है कि विधि शास्त्र की परिभाषाएं बताइए, ठीक है। तो ये एक लॉन्ग क्वेश्चन आ जाता है, इन दोनों में कोई ना कोई एक क्वेश्चन आपको मिलेगा। और बाकी के तीन क्वेश्चन जो हैं, अब जैसे पहला दिया गया है यहाँ पर समाज के विकास के संदर्भ में सेवनी के सिद्धांत की विवेचना करिए, ये आपका एक ऐतिहासिक विचारधारा का क्वेश्चन है। और दूसरा जो है ये समाजशास्त्रीय विचारधारा का क्वेश्चन है, जिसमें आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि विधि का कार्य सामाजिक अभियांत्रिकी है, उक्त कथन की विवेचना करिए। जो रॉस्को पाउंड का सिद्धांत है सोशल इंजीनियरिंग का, वो आपसे पूछा गया है। पांचवा आपसे पूछा गया है प्राकृतिक विधि के प्रमुख सिद्धांतों की विवेचना करिए। ये तीन क्वेश्चन जो है तीन विचारधाराओं से पूछे गए हैं, जिनमें प्राकृतिक विचारधारा से अगर कभी कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो ज़्यादातर यही क्वेश्चन आता है। इसके बाद अगर हम बात करें सेक्शन बी की, तो सेक्शन बी में भी चार क्वेश्चन दिए होंगे, जिनमें आपको दो क्वेश्चन करने होंगे। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है विधिक व्यक्तित्व के सिद्धांतों की विवेचना करिए, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें ज़्यादातर इस टॉपिक में यही क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद जो बाकी इसके क्वेश्चन हैं, जिनमें पहला है स्वामित्व की अवधारणा की विवेचना करिए। यहाँ पर आ जाता है कि कभी-कभी कब्जा क्या है, कब्जा की अवधारणा की विवेचना करें या कब्जा के प्रकार आ जाते हैं, वो आपको बताना होगा। या दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है अधिकार के सिद्धांतों की विवेचना करिए। अब यहाँ पे आपको चूज करने का ऑप्शन काफ़ी मिल जाता है, कुछ टॉपिक आप चाहो तो छोड़ सकते हो, ठीक है। अब जैसे इसमें है ये सारे टॉपिक अगर आप पढ़ करके चले आते हो तो क्या फ़ायदा है, करना तो आपको इनमें कोई दो ही है, ठीक है। तो आप इनमें चाहो तो कुछ टॉपिक छोड़ दो और कुछ टॉपिक पढ़ लो, ठीक है। तो ये इस तरीके से कुछ क्वेश्चन आते हैं, आप सभी लोगों ने देख लिए। अब अगर आपको इस पेपर का पीडीएफ डाउनलोड करना हो या फिर जो भी हम लोगों ने अभी तक डिस्कस किया अगर उसका पीडीएफ डाउनलोड करना हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाओ, वहाँ पर सभी के लिंक्स दी गई है, आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लो, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा इसका फीडबैक आप लोग कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना और बाकी अपने स्टूडेंट्स के साथ इसको शेयर करना।